Okay students, welcome to SP Smart hybrid schooling system. बच्चे, अब हम लोग NCERT in text question का सॉल्यूशन डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें कि फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, write structures of different isomeric amines. Amines बनाने हैं corresponding to molecular formula C four H eleven N. C four H eleven N के जितने AMINES बनेंगे उसके स्ट्रक्चर्स लिखने हैं। फिर इसी के सेकेंड पार्ट में है write I U P A C name of all the isomers. जितने आइसोमर्स बनेंगे उसके I U P A C name लिखने हैं। What type of isomerism is exhibited by different pairs of amine. जो पेयर्स बनेंगे उसमें कौन कौन से आइसोमर होंगे, चेन, पोजिशनल, फंक्शनल जो भी होंगे वो बताने हैं। तो फंक्शनल तो होगा नहीं क्योंकि हमें बोल दिया सिर्फ AMINES बनाने हैं, ठीक है, तो दूसरा फंक्शनल ग्रुप तो इसका लेंगे नहीं। अब इसमें देखना है जो AMINES बनेगा उसमें चार कार्बन है, तो कार्बन कार्बन के बीच सारे सिंगल बॉन्ड होंगे या डबल होंगे या रिंग भी आ सकते हैं। तो इसके लिए हमें अनसेचुरेशन फैक्टर, जिसे हम लोग डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट बोलते हैं, वो निकालना पड़ेगा। तो इसका फॉर्मूला होता है two into number of carbon plus two plus N, मतलब number of nitrogen atom plus P है नहीं, माइनस एच माइनस एक्स नहीं है, डिवाइडेड बाय टू। अब इसको सॉल्व करो, eight plus two ten, eight plus two ten हो गया, plus one eleven minus eleven zero by two zero, ठीक है। अब देखो जब AMINES बनाएंगे हम लोग उसमें चार कार्बन सिंगल बॉन्ड से कनेक्ट करेंगे। देखो one two three four carbon, एक में फर्स्ट कार्बन पे एन एच टू लगा देते हैं, दूसरे में भी चार कार्बन का चेन बनाए, सेकंड पे एन एच टू लगा देते हैं। तो एक स्ट्रक्चर ये हो गया, तो इसका नेम क्या होगा, one two three four, butane है, ब्यूटेन वन एमाइन, क्योंकि फर्स्ट कार्बन पे एन एच टू ग्रुप है तो ब्यूटेन वन एमाइन, और नाइट्रोजन के साथ एक ही अल्काइल है इसीलिए इसे प्राइमरी एमाइन बोलेंगे, ठीक है। इसमें नंबरिंग करो, राइट से करना पड़ेगा क्योंकि N H two list position पे आएगा, टू थ्री फोर, तो ये भी ब्यूटेन हो गया। इसमें सेकेंड कार्बन पे एन एच टू है तो टू एमाइन, और इसमें भी जो एन एच टू है वो एक ही कार्बन, उसके साथ एक ही अल्काइल है, इसीलिए इसे भी हम लोग प्राइमरी एमाइन ही बोलेंगे, वही यहाँ पे भी लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखो दोनों में कार्बन का जो चेन है वो सेम लेंथ का है, लेकिन जो एन एच टू का पोजीशन है वो चेंज हो रहा है, इसीलिए इसे हम लोग पोजिशनल आइसोमर बोलेंगे, पोजिशनल आइसोमर, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या किया हमने, तीन कार्बन का चेन बनाया, इसमें भी तीन का चेन है और इसमें भी तीन का चेन है, ये वर्टिकल बना दिया, आप चाहो तो हॉरिजॉन्टल भी बना सकते हो। तीन का चेन बना दें और मिथाइल लगा दो सेकेंड पे, जैसा इसमें भी सेकेंड पे मिथाइल है और एन एच टू इसमें फर्स्ट पे है, इसमें एन एच टू सेकेंड पे लगा दिया। तो देखो चेन दोनों में तीन का ही है, इसमें भी तीन का है और इसमें भी तीन का है, लेकिन जो एन एच टू का पोजीशन है इसमें फर्स्ट है, इसमें सेकंड है, इसलिए ये दोनों भी हमारा जो है पोजिशनल आइसोमर होगा, क्योंकि एन एच टू ग्रुप का पोजीशन चेंज हो रहा है। और अब इसका नाम देखो तो नंबरिंग जो करोगे कैसे होगा, वन टू थ्री, तो टू पे सब्सटीट्यूएंट आ गया सी एस थ्री, तो टू मिथाइल, तीन कार्बन है तो प्रोपेन one amine, two methyl propane one amine, और ये भी प्राइमरी है क्योंकि ये नाइट्रोजन के साथ एक ही अल्काइल है। अब इसमें भी देखो वन टू थ्री, तो सेकेंड पे मिथाइल है तो टू मिथाइल प्रोपेन, सेकेंड पे एन एच टू है तो टू एमाइन, इसमें भी नाइट्रोजन के साथ एक अल्काइल है तो इसलिए इसे प्राइमरी बोलेंगे, ठीक है। अब ई पार्ट में देखो सारे हमने प्राइमरी लिया, अब सेकेंडरी बना लेते हैं। जो नाइट्रोजन है उसमें तीन का चेन इधर बना लिया, एक का चेन इधर। दूसरे में क्या किया, एफ में दो का चेन इधर, दो का चेन इधर, ठीक है। तो दोनों जो है चेन आइसोमर हो गया क्योंकि इसमें लॉन्गेस्ट चेन थ्री का है, इसमें टू का है, तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, चेन लेंथ चेंज हो रहा है इसीलिए चेन आइसोमर। और यहाँ भी देखो जो बी और सी है इसे हम लोग चेन आइसोमर बोलेंगे, ठीक है। ए और सी भी चेन आइसोमर होगा, बी एंड डी भी चेन आइसोमर होगा, ए एंड डी भी चेन आइसोमर होगा, क्योंकि चेन लेंथ इसमें चेंज हो रहा है। अब ई एंड एफ जो है, ई एंड एफ में भी चेन लेंथ चेंज हो रहा है <clears throat> इसीलिए इसे चेन आइसोमर बोलेंगे। और नेम देखो, ये सब्सटीट्यूएंट हो गया एन पे, तो इसीलिए क्या बोलेंगे, एन मिथाइल। तीन कार्बन का चेन है, प्रोपेन वन एमाइन, ये वन को छोड़ दे रहा है, इसको वन एमाइन बोलेंगे। और नाइट्रोजन के साथ दो अल्काइल है, इसीलिए इसे सेकेंडरी एमाइन हम लोग बोलेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है, इसके साथ क्या किया, दो दो का चेन बना दिया, तो कोई भी लॉन्गेस्ट ले सकते हो। तो एन पे इथाइल है, इथेन वन एमाइन, और इसके साथ भी दो अल्काइल है तो सेकेंडरी एमाइन, ठीक है। अब क्या किया, जो ये ई एंड जी है, ये आपस में यहाँ भी तीन का चेन है, इसमें भी देखो तीन का ही चेन रखे, एक इधर रखे, चेन सेम है, इसमें फर्स्ट पोजीशन पे एन लगा है, इसमें सेकेंड पोजीशन पे एन लगा है, तो इसे भी हम लोग क्या बोलेंगे, पोजिशनल आइसोमर। अब देखो एन के साथ मिथाइल है तो N methyl propane two amine, तो N methyl propane two amine, N के साथ दो अल्काइल है इसमें वन टू, इसीलिए इसे सेकेंडरी एमाइन बोलेंगे। नेक्स्ट क्या किया, टर्सरी बनाया, चार कार्बन था, दो एक जगह, एक एक जगह, एक एक जगह, तो ये टर्सरी एमाइन हो गया। एन पे दो मिथाइल हो गया क्योंकि लॉन्गेस्ट चेन ये है हमारा, तो N N di methyl ethane one amine. अब कौन कौन सा चेन बना था वो हमने बता दिया आइसोमर का, ठीक है। चेन आइसोमर कौन थे, पोजिशनल आइसोमर कौन थे, ये बता दिया था हमने। और ये जो है बच्चे, इसको हम लोग मेटामर भी बोल सकते हैं इस दोनों को, चेन आइसोमर और मेटामर, क्योंकि इसमें तीन दो तीन एक का है, इसमें दो दो का है, तो इसको चेन आइसोमर के साथ हम लोग मेटामर भी बोल सकते हैं। लेकिन जो ई एंड जी है उसमें चेन का लेंथ तीन एक और इसमें भी तीन एक है, पोजीशन चेंज हो रहा है, तो इसे हम लोग ओनली पोजिशनल आइसोमर बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है, classify the following amines as primary, secondary and tertiary. तो फर्स्ट देखो, नाइट्रोजन के साथ एक ही एरोमेटिक रिंग लगा है, वैसे ये जो है बाईसाइक्लो रिंग है, एरोमेटिक रिंग है, लेकिन नाइट्रोजन के साथ एक ही है, इसीलिए इसे प्राइमरी AMINES बोलेंगे। यहाँ नाइट्रोजन के साथ एक एरोमेटिक रिंग है और दो मिथाइल है, तो दो एक तीन हो गया, इसीलिए इसे टर्सरी एमाइन बोलेंगे। यहाँ नाइट्रोजन के साथ एक ही अल्काइल लगा हुआ है, दो हाइड्रोजन ही है, तो ये प्राइमरी हो गया। यहाँ नाइट्रोजन के साथ दो अल्काइल है, एक हाइड्रोजन है, तो इसे हम लोग सेकेंडरी बोलेंगे। तो first and fourth, first and sorry third, first and third primary है, सेकेंड जो है हमारा टर्सरी है, और जो फोर्थ है वो हमारा सेकेंडरी है। सेकेंड टर्सरी है और फोर्थ सेकेंडरी है, ये हमने मेंशन कर दिया है। थर्ड है how will you convert, conversion है हमारा बेंजीन इनटू एनिलीन। तो बेंजीन से aniline, N H two group benzene में डायरेक्ट लगाने का कोई तरीका नहीं है, तो पहले नाइट्रेशन कर देंगे concentrated nitric acid and concentrated sulphuric acid के साथ बेंजीन का। तो इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्सटीट्यूशन होगा, नाइट्रो इलेक्ट्रोफाइल बेंजीन के साथ जुड़ेगा और एच टू ओ एलिमिनेट होगा। अब नाइट्रोबेंजीन का रिडक्शन कर दिया एच टू पी डी से, या चाहो तो इसमें आप S N H C L भी डाल सकते हैं, जिसे हमने एक बार एग्जाम्पल के क्वेश्चन में देखा था। तो ये N O two N H two group में कन्वर्ट हो जाएगा बेंजीन के साथ एन एच टू ग्रुप, इसे ही हम लोग एनिलीन बोलते हैं या बेंजीनामाइन। बेंजीन से एन एन डाई मिथाइल एमाइन, तो di methyl sorry aniline, benzene से N N di methyl aniline बनाना है। तो पहले बेंजीन से एनिलीन सेम प्रोसेस से बना लेंगे। बेंजीन का नाइट्रेशन करेंगे कंसनट्रेटेड नाइट्रिक एसिड और कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड से, वाटर एलिमिनेट होगा और नाइट्रोबेंजीन बनेगा। इसमें एच टू पी डी या S N S C L डालेंगे तो एनिलीन बनेगा। अब इसका हॉफमैन अमोनोलाइसिस कर देंगे, मिथाइल क्लोराइड डालेंगे तो एक एच सी एल को रिमूव करके एच सी एल बनाएगा और सी एच थ्री इसके साथ, फिर C H three C L डालेंगे तो एक एच सी एल को एलिमिनेट करेगा और एन के साथ सी एच थ्री आएगा, तो डाई मिथाइल एनिलीन बन गया। ठीक है, और इसमें जो है हम लोग एल्कोहलिक मीडियम में इसको लेंगे, इसमें जो मीडियम है वो एल्कोहलिक लेना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा सी एच टू फोर, मतलब ब्यूटेन हो गया, फर्स्ट और फोर्थ दोनों पोजीशन पे क्लोरीन है, तो ब्यूटेन वन फोर डाइक्लोराइड है या वन फोर डाइक्लोरोब्यूटेन से हेक्सेन वन सिक्स डायमाइन, तो दो कार्बन बढ़ाना है, तो दोनों के जगह पे हम लोग एल्कोहलिक के सी एन डाल दें तो यहाँ भी साइनाइड यहाँ भी साइनाइड, सिक्स कार्बन आ जाएगा। तो देखो एल्कोहलिक एन ए सी एन या के सी एन डालेंगे दो बार, तो इसको भी सी एन बना से रिप्लेस कर देगा और इसको भी सी एन से रिप्लेस कर देगा, फोर कार्बन फाइव और सिक्स हो गया। अब दोनों साइड रिडक्शन कर दो एच टू एन आई से या मेंडियस रिडक्शन कर सकते हो, तो क्या होगा, दो हाइड्रोजन यहाँ, दो हाइड्रोजन यहाँ, दो यहाँ, दो यहाँ, चार हाइड्रोजन आएगा, चार बार ये करना पड़ेगा। तो ये भी कन्वर्ट हो गया हमारा एमाइन में, तो सिक्स कार्बन का चेन हो गया, तो hexane one six diamine. Next question number four है हमारे पास, arrange the following in increasing order of their basic strength. फिर से बेसिक स्ट्रेंथ के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, जैसा कि हमने एग्जाम्पल में भी देखा था। तो ये भी देखो इथाइल एमाइन है हमारे पास, क्या है फिर से इथाइल एमाइन। तो इथाइल एमाइन में हमने बताया था जो बेसिक स्ट्रेंथ होता है सबसे ज़्यादा सेकेंडरी का, फिर टर्सरी का, फिर प्राइमरी का, देन अमोनिया का। और अगर एरोमेटिक आ जाए जिसमें बेंजीन डायरेक्टली जुड़ा होगा एन से, तो रेजोनेंस के कारण उसकी बेसिसिटी सबसे कम होगी। तो फर्स्ट देखो इथाइल एमाइन है, ये बेंजीन जुड़ा हुआ है तो सबसे कम इसी की होगी। फिर एन एच थ्री है, फिर ये हमारे पास बेंजाइल एमाइन है, फिर सेकेंडरी है। तो प्राइमरी और सेकेंडरी में सबसे ज़्यादा सेकेंडरी का होगा, तो सबसे ज़्यादा सेकेंडरी का, फिर प्राइमरी का, फिर अमोनिया का, ठीक है। और बेंजाइल का सबसे कम होगा, फिर अमोनिया, फिर प्राइमरी, सबसे ज़्यादा सेकेंडरी का, यही हमारा ऑर्डर होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में सेकंड में क्या है, ये इथाइल एमाइन है, ये प्राइमरी है, ये सेकेंडरी है, ये टर्सरी है, ये एनिलीन है। तो एनिलीन का तो सबसे कम होगा, जो सी सिक्स एच फाइव मतलब बेंजीन रिंग के साथ एन एच टू है, सबसे कम होगा। और सबसे ज़्यादा सेकेंडरी का, सबसे ज़्यादा सेकेंडरी का, फिर टर्सरी का, फिर प्राइमरी का। मिथाइल तो सॉरी अमोनिया तो है ही नहीं, तो इसके बाद हमारा इसमें प्राइमरी ले लेंगे C two H five N H two, उसके बाद प्राइमरी के बाद टर्सरी हो जाएगा C two H five whole three N, और उसके बाद फिर हमारा सेकेंडरी हो जाएगा C two H five whole two N H. अब ये देखो मिथाइल है, तो मिथाइल के केस में सबसे ज़्यादा सेकेंडरी का, मिथाइल के केस में दो एक तीन मिथाइल के लिए, और इथाइल के लिए हमने बताया था दो तीन एक, ठीक है। तो ये मिथाइल है तो सबसे ज़्यादा सेकेंडरी का होगा, सेकेंडरी है इसमें, ये रहा, सबसे ज़्यादा इसका होगा। सेकेंडरी के बाद जो कम होता है प्राइमरी का होगा, फिर ये होगा सबसे ज़्यादा सेकेंडरी का, देखो C H three whole two N H सबसे ज़्यादा, फिर प्राइमरी का होगा C H three N H two, फिर टर्सरी का होगा, टर्सरी है इसमें, हाँ है, C H three whole three N. इसके बाद हमारा होगा अमोनिया का, अमोनिया है नहीं। अब ये हमारा बेंजाइल है और ये जो है एरोमेटिक है जिसमें नाइट्रोजन डायरेक्टली बेंजीन रिंग से अटैच्ड है, तो इसका सबसे कम होगा, इससे ज़्यादा हमारा बेंजाइल हो जाएगा C six H five C H two N H two, और सबसे कम हमारा हो जाएगा एनिलीन का ड्यू टू रेजोनेंस। तो इसका भी आंसर दिया है, देखो सबसे कम, फिर एनिलीन, फिर टर्सरी, प्राइमरी, सेकेंडरी, ठीक है।
नेक्स्ट है complete the following acid base reaction and name the product. तो फर्स्ट में क्या है हमारा normal propyl amine H C L से, ये हमारा बेस, बेस है, ये एसिड है, तो एसिड और बेस सॉल्ट का फॉर्मेशन करेगा। ये जो है एच प्लस लेगा तो एन एच थ्री प्लस और सी एल माइनस यहाँ से एलिमिनेट हो जाएगा, तो N H three plus C L minus, तो नॉर्मल प्रोपाइल अमोनियम क्लोराइड। ठीक है, अब सेकंड है हमारे पास, सेकंड इसमें नहीं दिख रहा है, तो ये टर्सरी हमारा टर्सरी इथाइल एमाइन है, तो ये लोन पेयर है, लोन पेयर एच प्लस के साथ टर्सरी, सॉरी मिथाइल नहीं इथाइल है, टर्सरी इथाइल, टर्सरी है इथाइल अमोनियम, ठीक है, टर्सरी इथाइल अमोनियम हो गया, तो ये बन गया टर्सरी इथाइल अमोनियम, एन पे प्लस चार्ज हो जाएगा एच के साथ और सी एल माइनस, तो टर्सरी इथाइल अमोनियम क्लोराइड। ठीक है, tri ethyl ammonium chloride, tri ethyl ammonium chloride. ठीक है, question number six, write reaction of the final alkylation product of aniline with excess methyl iodide. Methyl iodide excess में है in the presence of sodium carbonate solution. तो सेम एक एच आई के साथ एच आई एलिमिनेट करेगा और यहाँ पे क्या है मिथाइल, तो एक मिथाइल लग गया, अभी भी एक हाइड्रोजन है तो ये एच आई के साथ एच आई एलिमिनेट करेगा और मिथाइल लग जाएगा, तो एन एन, एन पे दो मिथाइल है, डाई मिथाइल एनिलीन। ठीक है, अब सी एच थ्री आई है, अभी भी इसके पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, तो क्या करेगा ये जैसे ही lone pair electron C H three plus के पास जाएगा आई माइनस एलिमिनेट होगा, तो ये क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट बना लेगा जो आई माइनस के साथ क्या करेगा सॉल्ट का फॉर्मेशन करेगा। ठीक है, अब इसमें N A two C O three डाला है, N A two C O three carbonate ion है, कार्बोनेट आयन आयोडाइड को एलिमिनेट करके टू एन ए आई बनाएगा और इसके साथ कार्बोनेट का सॉल्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है, write chemical reaction of aniline, aniline का रिएक्शन बेंजोयल क्लोराइड के साथ and write the name of product obtain. तो इसमें भी जो एनिलीन है ये हमारा न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा, बेंजो, बेंजोल क्लोराइड जो है इसमें इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन है, इसमें कार्बन ऑक्सीजन पे पार्शली नेगेटिव, कार्बन पे पॉजिटिव, पार्शली पॉजिटिव, और जो सी एल है ये बेटर लिविंग ग्रुप है। तो एनिलीन वैसे लेस न्यूक्लियोफिलिक होता है क्योंकि लोन पेयर इसका रेजोनेंस में है, लेकिन यहाँ पे बेंजोइल क्लोराइड के साथ इसमें इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है तो ये न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा, ये इस पे अटैक करेगा, ऑक्सीजन पे माइनस चार्ज आएगा, और जो सी एल है हमने बताया बेटर लिविंग ग्रुप है, तो जैसे ही सी एल माइनस निकलेगा ऑक्सीजन फिर से यहाँ के डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेगा। तो अब ये क्या बना लिया एमाइड, तो एन फिनाइल बेंजीनामाइड का फॉर्मेशन करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास, write structures of different isomers corresponding to molecular formula C three H nine N, जैसा कि हमने फर्स्ट क्वेश्चन में देखा था। Write I U P S C name of isomers Which will liberate nitrogen gas on treatment with nitrous acid. ठीक है, तो पहले तो आइसोमर बनाना है, फिर देखना है कौन कौन नाइट्रोजन गैस देगा एच एन ओ टू के साथ। नाइट्रस एसिड मतलब H N O two. C three H nine N है, ठीक है, एच नाइन एन, तो ये AMINES बनाएंगे, ठीक है। और इसका भी अनसेचुरेशन फैक्टर या डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट जिसे बोलते हैं वो निकालें तो two into three plus two plus one minus nine by two, तो टू इन थ्री जा six plus two eight plus one nine minus nine zero, ठीक है। मतलब इसमें भी डबल बॉन्ड नहीं होगा, तो थ्री कार्बन का चेन और एन एच टू फर्स्ट पे, तो प्रोपेन वन एमाइन ये प्राइमरी है। सेकेंड पे लगाएंगे तो प्रोपेन टू एमाइन ये भी प्राइमरी होगा। अब क्या किया, दो कार्बन का चेन बनाया, मिथाइल एक छोड़ दिया, तो एन मिथाइल इथेनामाइन जो सेकेंडरी है, और तीनों एक एक लगा दें तो एन एन डाईमिथाइल मिथेनामाइन जो कि टर्सरी होगा। तो चार इसके आइसोमर बनेंगे। अब देखो जो प्राइमरी एमाइन है, प्राइमरी एमाइन का रिएक्शन एलिफेटिक का अगर एच एन ओ टू के साथ करें तो अल्कोहल बनाता है, नाइट्रोजन और एच सी एल देता है, ठीक है। सेकेंडरी एमाइन जो है एच एन ओ टू के साथ नाइट्रोसो कंपाउंड बना लेगा, ठीक है। टर्सरी एमाइन जो है क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट बना लेगा। इसीलिए जो प्राइमरी एमाइन होगा वही नाइट्रोजन गैस देगा। तो प्राइमरी एमाइन इसमें कौन-कौन है, एक ये है और एक ये है, तो यही नाइट्रोजन गैस देगा जिसका रिएक्शन है ये जो प्रोपेन वन एमाइन है ये प्रोपेनोल नाइट्रोजन एच सी एल बनाएगा, और ये जो है प्रोपेन टू एमाइन ये आइसोप्रोपाइल अल्कोहल बनाएगा, प्रोपेन टू ओल नाइट्रोजन और एच सी एल देगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, ये भी हमारा कन्वर्जन है। पहला है हमारा convert three methyl aniline into three nitrotoluene. Three methyl, third पे मिथाइल है, एनिलीन है, इसको थ्री नाइट्रोटोलिन में कन्वर्ट करना है। टोलिन मतलब सी एच थ्री ग्रुप रखना है, एन एच टू के जगह पे एन ओ टू लाना है, ठीक है। अब एन एच टू को एन ओ टू में लाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, तो एन एच टू को एन ओ टू में लाने के लिए हम लोग इसको डाइजोनियम सॉल्ट में पहले कन्वर्ट करके गेटरमैन ये करते हैं, जैसे हम लोग गेटरमैन रिएक्शन करेंगे तो क्लोरो और ब्रोमो आ जाएगा, एन ओ टू नहीं आएगा। तो फ्लोरोबोरेट से रिएक्शन करते हैं, फिर अगर हीट करते तो फ्लोरोबेंजीन बन जाता है, लेकिन अगर एन ए एन ओ टू के साथ हीट करें तो एन ओ टू आ जाएगा। तो पहले इसकी डाइजोटाइजेशन कर दें एन एन ओ टू और एच सी एल से zero to five degree Celsius, तो डाइजोनियम सॉल्ट बनाएगा और मेटा पोजीशन पे मिथाइल रहेगा। फिर इसका क्या किया, एच बी एफ फोर से रिएक्शन किया तो N two B F four minus बना। अब अगर सिर्फ इसको हीट कर दिया जाए तो यहाँ पे फ्लोरीन लग जाएगा, लेकिन अगर एन ए एन ओ टू के साथ हीट करें कॉपर के प्रेजेंस में तो यहाँ पे एन ए एन ओ टू का एन ओ टू माइनस आ जाएगा और ये बन जाएगा नाइट्रो ग्रुप। तो ये हो गया one two three, third position पे एन ओ टू है, तो इसीलिए इसको थ्री नाइट्रोटोलिन बोल सकते हैं, बेंजीन के साथ C S three, third position पे एन ओ टू ग्रुप।
सेकेंड है एनिलीन से one three five tribromobenzene, aniline से वन थ्री फाइव ट्राइब्रोमोबेंजीन बनाना है। देखो एनिलीन है, अब इसका अगर ब्रोमिनेशन करें तो टू फोर सिक्स तीनों पोजीशन पे क्या आ जाएगा, एन एच टू ग्रुप, ठीक है। अब इस एन एच टू को हटाना है तो सेम डाइजोनियम सॉल्ट बनाएंगे, डाइजोटाइजेशन करेंगे N N O two H C L के साथ zero to five degree Celsius पे, तो ये डाइजोनियम सॉल्ट बन गया। अब इसमें H three P O two H two O डालेंगे तो डाइजो ग्रुप जो है हाइड्रोजन से रिप्लेस हो जाएगा, वन थ्री फाइव ट्राइब्रोमोबेंजीन बन जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज के क्वेश्चंस देखेंगे।